नमस्कार दोस्तों, सभी पेंशन धारकों और केंद्रीय कर्मचारियों का मैं एक बार फिर से आपके अपने पसंदीदा यूट्यूब न्यूज़ चैनल पर हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, वन रैंक वन पेंशन को लेकर ऑफिशियली अपडेट आज क्या निकल कर आई है वो हम आपको वीडियो में शेयर करेंगे। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर से दबा लें, जिससे आपको आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर ही प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के सीधा हम अपडेट पर आते हैं। सबसे पहले आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, पेंशन रिवीजन को लेकर ये लेटर लिखा गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। दोस्तों, आप सभी जानते हैं pension revision को लेकर अब हमारे पेंशन धारक काफ़ी एक्टिव हैं, क्योंकि हर बार लेट लतीफ़ी जो सरकार की तरफ से की जाती है उसे एक्सेप्ट बिल्कुल भी अब पेंशन धारकों के द्वारा नहीं किया जाएगा, क्योंकि पेंशन धारक सभी अलर्ट है, एक्टिव हैं और पेंशन रिवीजन की जो भी क्रियाएँ प्रतिक्रियाएँ निकल कर आ रही हैं उन पर अच्छे से उन पर बातचीत करके सॉल्यूशंस भी निकाल रहे हैं और पेंशन धारक एकजुट होकर अपने मत भी रख रहे हैं। तो इसी बीच एक अपडेट निकल कर आई थी पीछे कुछ दिन पहले कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को इंडियन एक्स सर्विसमैन मूवमेंट ने ये लेटर शेयर किया है और जो वन रैंक वन पेंशन के रिगार्डिंग इन्होंने personally attention on O R O P revision पर ये लेटर भेजा था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। तो अब इसका क्या रिस्पॉन्स आया है वो हम आपको वीडियो में शेयर करेंगे। अगर आपने पहली बार चैनल पर विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर से दबा लें, जिससे आपको आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर ही प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के सीधा हम अपडेट पर आते हैं। वन रैंक वन पेंशन के रिगार्डिंग सबसे पहले हम आपको ये लेटर दिखा देते हैं। इसमें क्या कुछ लिखा गया था जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को भेजा गया था। इसमें आप यहाँ पर डेट भी कुछ मेंशन है, जैसे पंद्रह सितंबर दो हज़ार तेरह। तो जिस समय असली वन रैंक वन पेंशन का मुद्दा उठा और, और जो भी एक तरह से डकोसली ओ आर ओ पी, लंगड़ी ओ आर ओ पी जिसे कहते हैं कि जिसमें पूरी तरह से फुल इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पाया, वो पेंशन जो टेबल है वो जारी की गई और ओ आर ओ पी वन जो है पेंशन धारकों का भुगतान किया गया। लेकिन उसके तुरंत ही बाद ये भी जो है एक्शन लिया गया था कि हर पाँच साल में ऑटोमेटिक रिवाइज होना है, लेकिन हालाँकि अभी तक रिवीजन इसका नहीं हुआ है। तो इसीलिए हमारे पेंशन धारकों ने पर्सनली अटेंशन को लेकर जो है इस पर हमारे पेंशन धारकों ने नरेंद्र मोदी जी पर दबाव डाला ताकि केंद्र सरकार पर दबाव आए। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट भी इस बार काफ़ी अलर्ट है pension revision को लेकर, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी साफ आदेश दे दिए हैं कि अगर इस बार भी कोई भी लेट लतीफ़ी अगर होती है तो हमारे जो सभी पेंशन धारक हैं उनको एक्सटेंडेड टाइम पीरियड का जो समय एक्सटेंड करके मिला हुआ है उसका जो है एट पॉइंट फाइव परसेंट, आठ पॉइंट पाँच प्रतिशत ब्याज दर से भुगतान करना होगा, जो भी लॉस हमारे पेंशन धारकों का हुआ है। तो दोस्तों ये था लेटर, इसमें सभी जो हम कह सकते हैं 2013 से लेकर 2013 से लेकर 2022 तक का सारा संघर्ष इस लेटर में ब्रीफली शेयर किया गया है। और जो हमारे पेंशन धारक हैं, pensionrevision को लेकर जो काफ़ी एक्टिव रहते हैं स्टिक अपडेट को लेकर, तो वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें, जिससे कि उनको आने वाली सभी लेटेस्ट अपडेट मिल सके। तो अब हम इसके रिस्पॉन्स की बात करते हैं, तो अभी तक इसका कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आया है। जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ऐलान किए थे उनके अंतर्गत कोई भी इस पर अभी जवाब नहीं आया है। तो इसीलिए पेंशन धारक जो है दोबारा से अपनी रणनीति तैयार कर रही हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को इसी वीक जो है एक बार फिर से ये personally attention on one rank one pension revision पर लेटर भेजा गया था। तो दोस्तों ये थी हमारी जो pensionrevision को लेकर जो भी प्रोसेसिंग थी। सेकंड जो हमारे पेंशन एरियर को लेकर कंफ्यूजन थी, तो एरियर जो हमारे पेंशन धारकों का है वो भी जल्द ही भुगतान कर दिया जाएगा। और सभी पेंशन धारक एक बार वीडियो को लाइक कर दें, अपने साथ ही पेंशन धारकों के साथ वीडियो को ज़रूर से शेयर कर लें। तो दोस्तों इसमें बताया गया था किस प्रकार से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के पर्सनली अटेंशन के बाद भी कोई प्रतिक्रिया सरकार की तरफ से नहीं नजर आई। तो दोस्तों ये अपडेट थी। हालाँकि अभी ये उम्मीद है कि अब pensionrevision ज़्यादा लेट नहीं होगा, क्योंकि 15 दिसंबर तक का जो समय दिया गया था वो लगभग लगभग ख़त्म होते जा रहा है। तो दोस्तों ये थी अपडेट pensionrevision को लेकर। एक और अपडेट आपको देनी थी आपके लाइफ सर्टिफिकेट को लेकर। अगर आपने अभी तक अपना लाइफ सर्टिफिकेट जमा नहीं करवाया है तो जल्दी से करवा ले, अदरवाइज आपकी नवंबर महीने की पेंशन नहीं मिल पाएगी। और आपको ये भी बता दें, जो हमारे पेंशन धारक हैं pensionrevision को लेकर एक्टिव हैं, तो उनके लिए अपडेट है कि जल्द ही कैबिनेट मीटिंग रखी गई है। सूत्रों के मुताबिक जल्द ही इस पर फैसला निकलेगा और नवंबर महीने में ही आपकी पेंशन टेबल जारी होगी। तो दोस्तों ये अपडेट निकल कर आ रही थी। आगे इस मुद्दे पर जो भी ऑफिशियल अपडेट रहेगी हम सबके साथ जुड़ेंगे और शेयर करेंगे। तब तक के लिए सभी पेंशन धारकों को जय हिंद, जय भारत।